नेपाल में बही कंप वहा है यह तो खुछ भी नहीं हुआ है यह तो आपको जागरण करने के लिए हुआ के शब धंदों में है नुकसान सब दंदों में नुकसान है उनको छोड़ दो जल्दी जल्दी इश्वरी ग्यान में आ जाओ बाप के बच्चे बनेंगे बाप का धंदा करेंगे तो बाप तुम्हारे उपर छत्र छाया ले करके खड़ा रहेगा तुम्हें डर भी नहीं लगेगा अरे आप भूकम पुआ ह कुछ नहीं बिगड़ेगा अरे ये तो मुसल्मानों मुसल्मानों की कुरान में भी लिखा हुआ है कि विनास के टाइम पर जो खुदा के बंदे हैं वो बड़े मौज में रहेंगे तो आपको मौज में रहना है या जब भूकंप आता है तो दुखी हो करके इधर उतर भागना है मौज में है अभी तो कुछ भी नहीं हो रहा है अभी तो इंडिया में भी हुआ भूकंप दिल्ली में भी हुआ नेपाल में भी हुआ